हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। और आज का कुछ नया अपडेट निकल के आ रहा है एम आई की ओर से, साथ ही साथ कुछ नए ऐप्स को बैन किए जाने वाले हैं इंडिया के अंदर, जिसके अंदर PUBG भी इंक्लूड है और कुछ नए आपको रेडमी के डिवाइसेज भी देखने को मिलने वाले हैं नेक्स्ट मंथ। तो इन सभी की डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर वॉच करें ताकि आज का जो लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ है वो आपको मिल सके। तो सबसे पहले अगर खबर की बात करें तो वो है एम आई वाई ट्वेल्व के अपडेट के बारे में। कुछ अलग अलग डिवाइसेज को अलग अलग एम आई वाई के अपडेट देखने को मिले हैं, जैसे कि रेडमी के नोट 8 प्रो डिवाइस के लिए M I Y twelve point zero point three rolled out कर दिया गया है, जिसका size six hundred thirty five M B का है। और ये अपडेट सिर्फ और सिर्फ बीटा टेस्टिंग यूजर्स को ही मिला है, ग्लोबल नॉर्मल यूजर्स को देखने को नहीं मिला है। तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, उसके बाद ये अपडेट हम सभी नॉर्मल यूजर्स को भी देखने को मिलेगा और हम डायरेक्टली इसे अपडेट कर पाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने अपने यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे शेयर कर दिया है और बहुत सारे Tech news भी आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको इसी तरह के न्यूज़ और बाकी अपडेट की डिटेल मिलती रहेगी टाइम टू टाइम। तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ही ना भूलें। तो यहाँ पे अदर अपडेट की बात करें तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट में रेडमी गो को अपडेट देखने को मिला है, जो कि ग्लोबल डिवाइस है, उसको M I U I ten point two point one nine का अपडेट देखने को मिला है। साथ साथ रेडमी के के थर्टी प्रो और जूम एडिशन, साथ साथ पोको एफ टू प्रो को M I U I twelve point zero point one का अपडेट देखने को मिला है, जो कि इंडोनेशियन में गया है। उसके बाद आपको M I Y twelve point zero point one, Redmi के K thirty pro zoom edition और पोको एफ टू प्रो को देखने को मिला है, जो कि रूसिया में जो लॉन्च हुआ है उन डिवाइस के लिए अवेलेबल हुआ है। साथ साथ M I Y twelve point zero point three जो कि रेडमी के नाइन ए ग्लोबल डिवाइस के लिए रोल्ड आउट कर दिया गया है, तो उसे भी एम आई वाई ट्वेल्व का अपडेट मिल गया है। साथ साथ M I Y eleven point zero point three जो कि poco M two pro India में हाल ही में लॉन्च हुआ है, उसके लिए अपडेट रोल्ड आउट किया गया है। तो अगर आपने परचेज किया होगा तो आपको ये नया अपडेट देखने को मिलेगा, जिसके डिटेल मैंने वन आवर्स पहले आपके साथ शेयर किया था। और जो रेडमी के नोट 8 प्रो के बारे में मैंने बताया है वो मैंने आपको एट आवर्स पहले ही जो शेयर कर दिया था। बाकी जो ब्लैक शार्क और बाकी बाकी जो भी फ़ोन लॉन्च होते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। तो कम्युनिटी टैब पे आप एक्टिव रहें, मेरे चैनल पे आप एक्टिव रहें ताकि आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे अपडेट्स के बारे में और बाकी अदर नए फीचर्स के बारे में। अगर रेडमी के नए फ़ोन की लॉन्च की बात करें तो एक नया फ़ोन कंफर्म कर दिया गया है 4 August को, जो कि आपको रेडमी के 9 या 9A के नेम से देखने को मिलने वाला है। जिसके अगर की स्पेक्स की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा three point five M M jack का सपोर्ट। साथ ही साथ इसके अगर और स्पेक्स की बात करें तो फुल एच डी प्लस का रेजुलेशन और 6.53 इंच का डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा, जहां पे हीलियो का जी एट्टी का चिपसेट यूज किया गया है।
और फोर जी बी से लेकर सिक्स जी बी तक का यहाँ पे आपको रैम का सपोर्ट मिल जाएगा, जहाँ पे सिक्सटी फोर जी बी आपको स्टोरेज देखने को मिलेगा और ये माइक्रो एस डी कार्ड डिटेक्ट करेगा, यानी आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। इसकी बैटरी की जो कैपेसिटी होने वाली है वो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एम एच की होने वाली है। साथ साथ कैमरा सेटअप में आपको 13 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide, 5 megapixel micro और 2 मेगापिक्सल डेप्थ देखने को मिलेगा। जहाँ पे 8 मेगापिक्सल आपको जो सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि आपको ड्रॉप नॉच के साथ देखने को मिल सकता है। और ये जो की स्पेक्स है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बट ये देखना है कि आपको 4 August को Redmi 9 या फिर Redmi का 9A देखने को मिलता है। और आपको क्या लगता है कि इसकी क्या प्राइसिंग होगी जीएसटी इंक्रीज होने के बाद, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। Most popular gaming app PUBG के साथ साथ 275 ऐप्स को बैन किया जाने वाला है इंडिया के अंदर, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि हाल ही में 59 चाइनीज ऐप को बैन कर दिया गया है क्योंकि ये हमारे डेटा को लीक कर रहे थे। और इसके बैन होने के बाद इसके कई सारे अल्टरनेटिव और क्लोन ऐप है जो मार्केट में अवेलेबल हो चुके हैं, जो कि सेम काम कर रहे हैं जो कि चाइनीज ऐप है जो हमारे बैन कर रहे थे। और ये भी बताया जा रहा है कि इन 275 के अंदर बहुत सारे एम आई के जो ऐप है खुद के वो भी इंक्लूड होने वाले हैं। लेकिन सबसे बड़ी न्यूज़ ये है कि हमारा जो PUBG है ये भी बैन हो सकता है, क्योंकि अगर हम बात करें इन ऐप्स के बारे में तो आप देख सकते हो इनका अल्टरनेटिव जो नेम आपको दिखाई दे रहे हैं, cam scanner advance, TikTok lite, hello lite, share it lite, Bigo lite, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो कि सेम काम कर रहे हैं हमारे डेटा को लीक करने का। तो हमारे गवर्नमेंट की नज़र पड़ चुकी है इन सभी 275 ऐप्स के ऊपर, जिनमें हमारा PUBG भी शामिल है। तो अगर गवर्नमेंट को जो शक है डेटा लीक का, अगर ये कंफर्म हो जाता है तो ये सारे ऐप को जो इंडिया में बैन कर दिया जाएगा। आपका क्या ख्याल है PUBG के बारे में? अगर PUBG ban होता है तो आपका रिस्पॉन्स इसके बारे में कैसा होगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आज की ये जो अपडेट डिटेल है आपको अगर काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है और आप इसी तरह के अपडेट डिटेल चाहते हो इन फ्यूचर, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट जरूर करें, ताकि जब भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करूँ आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके वीडियो के बारे में और आप हमेशा अप टू डेट रह सको। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टेक डिटेल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।